हेलो प्यारे बच्चों, welcome back to organise knowledge channel. और आज इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 25 for class seventh science subject की बच्चों ये वर्कशीट है जो आपके लिए 30 दिसंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की ओर से। और आज की वर्कशीट में बच्चों हम feeding and digestion in amoeba ये टॉपिक जो है आज हम पढ़ेंगे कि अमीबा जो है वो कैसे फीड करता है, कैसे खाना खाता है और कैसे उसके खाने का डाइजेशन होता है। और बेटा अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आप बच्चों को वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिलती रहे। इंग्लिश की वर्कशीट आपकी ऑलरेडी अपलोड की जा चुकी है और वहाँ पर भी आप विजिट करके और अपना होमवर्क कर सकते हैं। So let's start. In today class, science teacher Bharti ma'am asked the students, do you know the name of any organism who digests the food without without mouth and digestive system? Bharti ma'am ने साइंस की जो, जो है टीचर हैं और उन्होंने बच्चों से पूछा कि क्या तुम ऐसे ऑर्गेनिज्म का नाम बता सकते हो जो कि बिना माउथ के और बिना ही डाइजेस्टिव सिस्टम के अपना फूड खा भी लेता है और डाइजेस्ट भी कर लेता है। तो बेटा क्या आप ऐसे ऑर्गेनिज्म का नाम बता सकते हो? कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है, कि क्या आ, ऐसे ऑर्गेनिज्म कौन सा है जिसका ना माउथ है ना डाइजेस्टिव सिस्टम है बट वो खाना भी खाता है और पचाता भी है। With keen interest the student started discussing each other और इंटरेस्ट के साथ बच्चे आपस में डिस्कस करने लगे and answer in one voice और एक साथ कहा no ma'am this is not possible, कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है। How can an organism take its food without mouth, कि कोई भी ऑर्गेनिज्म बिना माउथ के अपना फूड कैसे ले सकता है and digest it without the digestive system, और इससे भी बड़ी बात कि बिना डाइजेस्टिव सिस्टम के डाइजेस्ट भी कर लेता है। Then Bharti ma'am explained that they would be surprised to know that there are certain organisms which don't have mouth and digestive system yet they digest food. अब भारती मैम ने एक्सप्लेन किया कि that they would be surprised to know कि वो जानकर ये जो है हैरान रह जाए रह गए कि कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिनका माउथ नहीं होता और वो उनका डाइजेस्टिव सिस्टम भी नहीं है, लेकिन वो फूड को क्या कर लेते हैं, डाइजेस्ट कर लेते हैं। And this organism is amoeba, और उस ऑर्गेनिज्म का नाम क्या है, उस ऑर्गेनिज्म का नाम है अमीबा, ठीक है, which is found in ponds, जो कि पॉन्ड्स में पाया जाता है, तालाब में पाया जाता है। It is single cell and one can not see it with naked eye. ये सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, यानी इसकी केवल सिंगल सेल है और इसी सेल में उसके सारे काम होते हैं, फिर चाहे बेटा वो सांस लेने का हो, एक्सक्रीशन का हो, डाइजेशन का हो, ठीक है।
तो एक सिंगल सेल होती है और इसी के अंदर सारे काम होते हैं, इसीलिए इसको क्या कहते हैं हम, इसको हम सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म कहते हैं, या हम इसको यूनिसेलुलर भी कहते हैं। यूनि, यूनि का मतलब होता है ना सिंगल, तो इसको हम क्या कहते हैं, यूनिसेलुलर। उसके बाद देखिए, और मल्टी सेलुलर, हम और हमारे अंदर क्या है, बहुत सारी सेल्स हैं, ठीक है। तो हम कैसे हैं, हम मल्टी सेलुलर हैं, प्लांट्स मल्टी सेलुलर हैं, अदर एनिमल्स मल्टी सेलुलर हैं। सो, और ये जो अमीबा है ये बहुत ज़्यादा छोटा है, so we can not see it with our naked eye. हम इसको अपने नेकेड जो आई हैं उनसे भी नहीं देख सकते। इन, ये बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं तो इनको माइक्रोस्कोप से ही देखा जाता है। And it has a cell membrane and vacuoles in its cytoplasm. और बेटा इसमें जो है क्या होता है कि इसके अंदर एक जो सेल मेम्ब्रेन होती है and vacuoles in its cytoplasm. बाकी जो है क्या होता है इसके अंदर, देखिए बीच में जो है इसके क्या है, सेंटर में न्यूक्लियस है, बाकी सारा क्या है ये साइटोप्लाज्म है। और साइटोप्लाज्म के अंदर ही क्या होते हैं, वैक्यूल्स होते हैं। क्या होते हैं बेटा, वैक्यूल्स होते हैं। नेक्स्ट देखिए, Feeding and digestion in amoeba. Amoeba के अंदर फीडिंग और डाइजेशन कैसे होता है वो अब हम करेंगे। Amoeba changes its shape and position constantly. Amoeba बेटा अपनी शेप और अपनी पोजीशन कॉन्स्टेंटली चेंज करता रहता है by pushing out finger like projection called pseudopodia और फॉल्स फिट। अमीबा के अंदर क्या होता है कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस निकलती रहती हैं। बेटा अमीबा की कोई भी पर्टिकुलर शेप नहीं होती है, कुछ देर के लिए ऐसा है, थोड़ी देर बाद ये कुछ ऐसा भी हो जाएगा, ठीक है। तो कोई भी शेप वो अटेन कर सकता है। एंड उसके अंदर क्या है कि इस तरह के देखिए, जैसे आपको यहाँ पे भी डायग्राम में दिखाया गया है, इस तरह उसके जो है फॉल्स फिट निकलते हैं। जैसे ये निकल गए, ये क्या है, ये फॉल्स फिट हैं, तो इनको हम क्या कहेंगे, इनको हम फॉल्स फिट कहते हैं। फॉल्स यानी नकली, फिट यानी पैर या सुडोपोडिया, ठीक है। स्पेलिंग आप देखेंगे P S E U D O P O D I A, pseudopodia और फॉल्स फिट इनको कहते हैं, जो कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है। जैसे हमारी फिंगर्स आगे निकली हुई हैं, इसी तरह से इसके अंदर ये नकली पैर बाहर निकलते हैं और इनके कारण ही ये क्या करता है, फूड को जो है कैप्चर करता है and capture some microscopic organism as it food. और जो छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म है उनको ये क्या कर लेता है, कैप्चर कर लेता है। जिस तरह से देखिए अब यहाँ पे दिखाया गया है कि ये जो है ऐसे इसने क्या किया, ये फूड इसके अंदर आ गया, आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये फूड इसके अंदर चला गया और इसके अंदर फिर क्या होने लग जाएगा, ये डाइजेस्ट होना शुरू कर देता है। और ये जो बना है ये, ये क्या बनी है, ये फूड वैक्यूल बोलते हैं इसको। क्या बना है ये, फूड वैक्यूल, जिसके अंदर फूड जो है वो फंस जाता है। और जब फूड फूड वैक्यूल के अंदर चला जाता है तो डाइजेस्टिव जूसेस वो सिक्रीट होते हैं into the food vacuole. Digestive juice जो है, देखिए हमारे, हम भी जो खाना खाते हैं वो डाइजेस्टिव जूसेस के कारण ही डाइजेस्ट होता है, तो यहाँ पर भी डाइजेस्टिव जूसेस निकलते हैं और वो फूड को क्या करते हैं, पूरी तरह से उसको डाइजेस्ट कर देते हैं।
और जो फूड है वो ब्रेक हो जाता है इनटू द सिंपलर सब्सटेंसेस। जो फूड होता है बेटा वो बहुत वो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल होते हैं उसके, ठीक है, तो उसको सिंपलर सब्सटेंसेस में ब्रेक कर देता है ताकि बॉडी उसको क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर सके। हम भी खाना खाते हैं तो पचाते हैं, पचाने के बाद ही हमारी बॉडी यूज कर पाती है। सेम अमीबा के साथ भी होता है। Finally the undigested food is expelled outside by the vacuole. और वैक्यूल के थ्रू ही जो है क्या होता है कि जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो बाहर निकाल दिया जाता है। The absorbed substances are used for growth maintenance and multiplication. अब जो एब्जॉर्ब सब्सटेंसेस यानी जो खाने का जो खाना जो एब्जॉर्ब किया गया है बॉडी के द्वारा, उससे ग्रोथ मेंटेन होती है बॉडी की। यानी अमीबा के अंदर भी बहुत सारे हमने पढ़ा ना कि सारे प्रोसेस होते हैं, तो उनके लिए भी एनर्जी चाहिए, वो उसको कहाँ से मिलेगी, वो उसको फूड से ही मिलेगी। सो एब्जॉर्ब्ड फूड इसमें यूज होता है एंड मल्टीप्लिकेशन। देखिए बेटा एक अमीबा से बहुत सारे अमीबा बनते हैं, ठीक है, ये इसके अंदर जो है फिजन होता है जिससे एक अमीबा से आगे मल्टीप्लाई होता रहता है वो और बहुत सारे अमीबा बनते हैं, उसमें भी फूड चाहिए। The undigested residue of the food is expelled out by the vacuole. और जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है वो बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है बाय the vacuole, vacuole की फॉर्म में ही। अब यहाँ पर आपको नोट दिया गया है, सिमिलरिटी uh, दी गई है। सिमिलरिटी क्या है between the nutrition in amoeba and human being is that, एक सिमिलरिटी है कि both the cases digestive juices break down the complex food particle into the simpler substances. कि जो डाइजेस्टिव जूस निकलते हैं, देखिए बेटा हमारी बॉडी में भी डाइजेस्टिव जूस निकलते हैं और जो अमीबा है उसकी बॉडी में भी डाइजेस्टिव जूस निकलते हैं, और ये डाइजेस्टिव जूस क्या करते हैं, जो कॉम्प्लेक्स फूड पार्टिकल है उनको ये सिंपलर सब्सटेंसेस में चेंज कर देते हैं। तो ये क्या हो गई, ये सिमिलरिटी हो गई हमारे और अमीबा के बीच की। अब अगर हम डिफरेंस की बात करें तो क्या है, difference is that amoeba has no mouth. हमने पहले ही पढ़ा अमीबा का तो कोई माउथ ही नहीं है और डाइजेस्टिव सिस्टम भी नहीं है, ठीक है। लेकिन जो ह्यूमन बीइंग है यानी हम हैं, हमारा तो माउथ भी है, डाइजेस्टिव सिस्टम भी है, और digestive system is made up of many organ. आपको पता है डाइजेस्टिव सिस्टम हमने पढ़ लिया। डाइजेस्टिव सिस्टम में लीवर होता है, हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, स्टमक है, तो ये सब क्या है, डिफरेंट पार्ट्स हैं, डिफरेंट ऑर्गन्स हैं। नेक्स्ट देखिए, next is there are some salient feature about amoeba. Amoeba के बारे में कुछ फीचर्स हैं जो हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हमने क्या पढ़ा, it is single cell. Second हमने पढ़ा it can not be seen with naked eyes, तो हम जो है इनको नेकेड आई से नहीं देख सकते। थर्ड क्या है बेटा, it has a cell membrane and vacuole in cytoplasm, तो साइटोप्लाज्म में इसके सेल मेम्ब्रेन होती है एंड वैक्यूल्स होता है। एंड फोर्थ क्या है, it has dense and round nucleus, तो बेटा इसके सेंटर में क्या होता है, इस तरह से क्या है, ये क्या है, ये न्यूक्लियस है। And fifth one, it has no fixed shape, इसकी कोई भी जो शेप है वो फिक्स नहीं रहती है, ठीक है। तो ये इसकी क्या हो गई, फाइव कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई अमीबा की जो हमने यहाँ पर डिटेल में पढ़ी। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे।
फर्स्ट क्वेश्चन है, in amoeba the food become trap in trap in dash. किसमें ट्रैप होता है बेटा? फूड वैक्यूल में ट्रैप होता है। And digestive juices are secreted into food vacuole, और फूड वैक्यूल में ही डाइजेस्टिव जूसेस जो है वो सिक्रीट कर दिए जाते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पढ़ा कि food trap in a food vacuole and digestive juices are secrete into the food vacuole. तो फर्स्ट में दोनों में ही आंसर आपका आ जाएगा फूड वैक्यूल। यहाँ से आप स्पेलिंग लिख दीजिए, food vacuole, V A C U O L E, vacuole. Spelling बहुत ज़रूरी है बेटा आपके लिए। ठीक है, तो ये इसका आंसर आ जाएगा फर्स्ट का, यहाँ से भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, write one similarity and one difference between the nutrition in amoeba and human being. तो वन सिमिलरिटी और वन डिफरेंस लिखना है between the nutrition in amoeba and human being में। तो देखिए न्यूट्रिशन जो है, न्यूट्रिशन एंड, एंड ह्यूमन बीइंग में ये हमने अभी पढ़ा सिमिलरिटी और ये क्या है, डिफरेंस है। तो ये आपका बेटा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाएगा एज इट इज. नेक्स्ट है question number three, define pseudopodia और फॉल्स फिट। तो सूडोपोडिया या फॉल्स फिट किसको कहते हैं? तो यहाँ से लेकर और यहाँ तक आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो जाएगा। Amoeba change its shape and position constantly by pushing out finger like projection. ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है जिनको हम क्या कहते हैं, सूडोपोडिया या फॉल्स फिट हम कहते हैं। तो ये थी बच्चा आपकी साइंस की वर्कशीट। आई होप बेटा आपको ये वर्कशीट क्लियर है। अगर इस वर्कशीट में आपको कोई क्वेश्चन नहीं समझ आया है या आपको अमीबा के बारे में कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो बेटा लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.